नमस्कार आप देख रहे हैं लोग तंद्र मैं हूँ आपके साथ अक्षा है देश में लोग सभा चुनाव को लेकर तैयारियां तेजी से चल रहे हैं सभी रादने तेख दल अपने अपने पक्षबे चुनावी माहौल को बरानी की जुगत में हैं और इसी करी में उत्तर प् चुनाव यूपी महापर में सबसे मजबूत कड़ी माना जाता है जो चुनाव की दशा और देशा को बदलने का मद्दा रखता है और इस बात का अंदाजा 2014 के लोग सभा चुनाव में सभी रादनेतिक दलों को हो भी चुका है योगी आदितनात ने हाला कि ये समवात कु को लेकर सरकार का पक्ष रखा लेकिन योगी आदितनात की ये कवाय विपक्षी दलों को रास नहीं आ रहे हैं मन की बात को जुमले वाजी करार देते हैं विपक्ष सरकार को हर मोचे पर विफल बता रहा हैं ऐसे में सवाल इस बात को लेकर उठ रहे हैं कि चुनावी बेल देश के सबसे बड़े सूबे के 80 सीटों वाले उत्तर प्रदेश में भगवा लहनाने के लिए बीडेपी ने जुवाओं को मनाने का प्रयास शुरू किया है 23 करोड जनसंक्या वाले उत्तर प्रदेश में 55 फीज़ दी जुवा है इसलिए मुख्यमंतरी योगी यादर्तनाथ जुवाओं को मनाने की कोशश में है योगी ने युवाओं से मन की बात की सरकार की योजनाओं के बारे में उन्हें अफगत कराया युवाओं ने भी युवाओं बिडेपी पर विश्वास करेंगे देश में चुनाव की तैयारियां चल रही है चुनावी महभारत में जीत हासिल करने के लिए सियासी पार्टियां जनिता को लुभाने में लगी है देश में सबसे ज़्यादा संख्या युवाओं की है करीब 55 फीजदी युवा लोग तंद्र की सबसे बड़ी लडाई में मैधपूर भूमिका निभाते है युवा जिसे चाहें उसे अपने मताधिकार से माला माल कर दें और जिसे चाहें उसे कंगाल और इसलिए सियासी पार्टियों के नजर हमेशा से युवा वोटर्स पर रही है बीडेपी ने 55 फीजदी युवाओं के बल पर 2014 के चुनाओं में विपक्षी पार्टियों को धूल चटाई थी अब एक बार फिर बीडेपी युवाओं को साधने में जुट गई टाकि मिशन 2019 में एक बार फिर विपक्षी पार्टियों को मात दी जा सके मोधी कई बार युवाओं से मन की बात कर चुके हैं अब बीडेपी शासित राजों के मुख्यमंतरी युवाओं से मन की बात के जरिये अपने कामों का हिसाब दे रहे हैं यूपी के मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ ने युवाओं से अपनी मन की बात कही और युवाओं ने भी अपनी समस्याँ बताई युवाओं ने इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाथ से कहा कि नामुम्किन को मुम्किन में बदलने का नाम मोधी योगी ने कहा कि राममंदिर का रास्ता जरूर निकलेगा उन्होंने भारत के मन की बात मोधी जी के साथ अभियान के तहट वीडियो कॉन्फरेंसें के जरिये युवाओं से सीधा समवाद किया ये समवाद मेरट, आगरा, गोरकपुर, कानपुर और वानरसी के युवाओं के बीच हुआ जिसका सीधा प्रसारन असी लोकसवा शेत्रों में किया गया ताकि मिशन 2019 से पहले युवाओं के बीच अच्छा मैसेच जा पाए योगी हदितनाद ने युवाओं के सामने अपने शासन काल के दोरान हुए कामकाज का बखान किया सरकार की और से किये गये कामों के बारे में युवाओं को जानकारी दी योगी ने कुम्ब से लेकर सरकारी योजनाओं के बारे में युवाओं को जागरूख कराया ये बताने की कोशिश की कि हम विकास के पत पर प्रदेश को ले जाने की कोशिश में जुटें कहते हैं यूपी से होकर ही दिल्ली की सत्ता का रास्ता गुजरता है जिसने यूपी का दिल जीत लिया वोही दिल्ली की गद्दी पर राच करता है 80 सीटों वाले उत्तर प्रिदेश में बीडेपी अकेले 71 सीटों पर कबजा करने में काम्याब रही थी बीजेपी ने एक बार फैर योवाओं के दिलों में जगे बनाने की कोशिश की है ताकि मेशन 2019 में किसी तेरे की कोई बाधा ना आ सके आला कि योगी की मन की बात पर वेपक्षी पार्टियों ने सवाल ख़़े की है योगी जी लखनों में रहेंगे साथ-साथ मेरट, कानपूर, गोरपूर, आगरा, वारानुसी के भीवा एक अठे होंगे और इंटरनेट के माध्यम से वो जोड़ेंगे एक अठे होंगे, करीब 10 करोड़ों लोगों का फिड़बैक लिया जाएगा संकल पत्र को तयार करने के लिए मन की बात युवाओं की सुननी चाहिए, अपनी मन की बात मोदी जी ने भी बहुत सुना दी और योगी जी भी अब सुनाना शुरू कर चुके हैं जो वादे करके आई थी किसी एक वादे पर खड़े नहीं होते हैं, एक वादे पर, मैं बड़ी विनमुता से मोदी जी और योगी जी से कहता हूँ के चुनाव आ रहे हैं, चुनाव में ये युवा अपनी मन की बात कहेंगे, तो आप कहीं पर नहीं रहेंगे योगी ने तो यूपी के यवाओं से मन की बात के और जवाओं को प्रदेश में हो रहे हैं कामों के बारे में बताया युवाओं को ये समझाने की कोशिश की कि BJP ही प्रेदेश के विकास को उचाईयों तक ले जाने का साहस रखती है युवाओं के भविश को उज्जुवल बना सकती है लेकिन देखना होगा कि युवा BJP पर इस बार कितना भरोसा कर पाते हैं मोदी और योगी जी की मन की बात को कितना समझ पाते हैं बड़ा सवाल ये भी है कि एक बार फिर यूपी का युवा BJP की वजाई रद को दिल्ली तक क्या पहुँचाएगा ब्यूरो रिपोर्ट एपियं यहां तो सवाल इसी बात को लेकर रिफना है कि चुनावी बेला में ऐसे समवादों से क्या वाकई लोगों में खास तो आप वोटर्स पर अस्थर पढ़ता है आज हम इसी पर चर्चा करेंगे सभी खास मेमान हमारे साथ जो चुके हैं सबसे पहले अपने धर्चों की मुलाकात अपने आज के सभी सम्माने तत्यतियों से मेरे साथ नोड़ा स्टूडियो से प्रशान पाठाक जी जोने हैं आप नेता हैं PSPL के यानि की प्रगतिशील समाज़ पार्टी लोहिया के लखनों से चार खास मेमान है कुमार अशुक पांडे जी हैं जो भारती जंता पार्टी को रिप्रिजन करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुनना अलवी सहाब हैं आप नेता है समाज़वादी पार्टी के सदव जाफर जी हमारे साथ इस कारक्रम में शामिल हैं आप प्रवक्ता हैं कॉंग्रेस पार्टी की और वरिस पत्रकार हसीब सिद्धिकी साहब हमारे साथ इसकारक्रम का हिस्सा है। बहुत स्वागत है आप सभी का इसकारक्रम में शामिल होने के लिए शुरुवात कुमार अशोक पांडे जी मैं आप से करूँगा। कितना भरोसा है बीडेपी को ऐसे समवादों के जरिये जुवा वोटर एक बार फिर बीडेपी के साथ जाने को प्रेरित होगा। बहुत से कार में भागीदारी करना चाहता है वो समाज में परिवर्तन लाना चाहता है और उसकी लड़ाई युवा लड़ रहा है। आज का जिम्मेदार युवा जो सोच रहा है हम उसको वसी सही मार्ग दर्शन से करने का काम कर रहे हैं और उसको वो नित्रत देने की छमता पैदा कर रहे हैं कि युवा अपने नित्रत से इस मार्ग को समाज को और मजबूत करे और क्रियाशील करे आपको कहला है कि वोटर सरकार के काम काश का आकलन नहीं करता या फिर जब सरकार योजना गिनाती है बताती है तब वो जान पाते हैं कि सरकार हमारी क्या कर रही है नहीं बात आकलन की नहीं है बिल्कुल वोटर जो है उसमें ततपरता से रहता है ये निश्चित तोर पर मन की बात करने से उनके मन की बात भी हमको मालूम पड़ती है हमारे मन की बात नहीं होती वो वो में तोर पर जनता के मन की बात होती है यहां तो आज तक ऐसी ऐसी इस्टिती है आज यह जो नेता आपको गली गली जो शैर शैर घूमते दिख रहे हैं यह बेडरूम पॉलिटीशन्स थे अभै जी मुझे कोई अक्षे जी मुझे कहने में कोई संकोज गुरेज नहीं है कि यह बेडरूम तर सीमित रहते थे यह ड्राइंग रूम तर सीमित रहते थे यह कभी एर कंडिशन्स कमरों को छोड़के जमीन पर जाते नहीं थे आज इनको मजबूर होना पड़ रहा है क्योंकि आज हम जनता के बीच में हैं एक एक समवाद जनता से सीधा हो रहा है सीधा एक विक्ति प्रधान मंत्री से बात कर सकता है एक ऐसी विवस्था पर हमने काम किया है जिसमें समाज का हर तपका हम यह नहीं कहते हैं कि सरकार किसी एक विक्ति के लिए है यह समाज में किसी एक का काम सोच रही है हम प्रतेग तपके का विकास की बात कर रहे हैं और जहां पे समाज में एक जाती एक धर्म की चर्चा शुरू हो गई थी वहां पे सबका साथ सबका विकास बहुत भारी पड़ा है यह आप देख रहे हैं आप अपनी पार्टी के पूरी कीजेगा लेकिन सदफ जाफर जी मन की बात करने में मन की बात सुनने में आपती क्यों होने चाहिए आप लोगों को किसी ने रोका क्या कि आप मत कीजे मन की बात आप दिल की बात कर लीजे क्या फरक परता है हम मन की भी बात करते हैं हम दिमाग की भी बात करते हैं हमें किसी ने रोका नहीं है ना सम्विधान किसी को अलाओ करता है कि रोक सके मन की बात जब आप करते हैं तो मेरा कहने का मकसद ये है कि जन्ती भी तो बात सुनेंगे कि सिर्फ मन ही की बात सुनेंगे अच्छा आप न जाएए गाओं तक जो लोग आपके दर्वाजे आ रहे हैं विधान सभा पे जो शिक्षा मित्र सरम उड़ा रहे हैं हाँ या फिर जो बियाडी के बच्चे नने नने मर रहे हैं उनको जो कफन तक नहीं दिया जा रहा है उन्हीं तॉलियों में लपेट के वापस मा के हाथ में दे दिया जाता है उसी स्कूटर पे जिससे आस पे बैट के आई थी कि वो बच्चों का इलाज कराएगी उसी पे बैट के वापस ले जाती है या रेप विक्तिम जब तक पेट्रोल डाल की अपने उपर आग लगाने नहीं खड़ी हो जाती तब तक नहीं सुनते हैं आप तमाम ऐसे गोंडा, फतेपूर, बांदा, बदाईूं में लड़कियों ने, महिलाओं ने जान दे दी क्योंकि क्लीन चिट मिल गई उनके रेपिस्ट को और कुछ भी नहीं किया गया जहां विवेट तिवारी अपनी जान से जाता है, जहां सुबोध राठोर अपनी जान से जाता है, क्या उन लोगों की व्यथा कोई सुनेगा, कि सिर्फ अपनी मन की बात करके आप जो है गंगा पार कर लेंगे अब बड़ी बाते, बड़े बड़े प्रचार, बड़ी बड़ी चीजे, इस तरह का अगर समवाथ कोई भी करता है, आज वीजेपी कर रही है, कल को कोई और भी करें, तो क्या इस तरह के समवाथ की ये गरंटी मानी जाय क्या, कि वोटर आप से प्रभावित हो जाएगा, अक्षे इसको अगर समवाथ क्यों कह रहे हैं, अक्षे ये समवाथ कहा हुआ, ये तो मोनो लॉग हुआ ना, इच इस नौट डायलोग, भी डायलोग तो दो तरफा होता है, तुमने अपनी कही, मैंने अपनी कही हम डायलोग कर रहे हैं, यहां तो मैंने अपनी कह के रेड जिस इंसेफलाइटिस का आपने दिक्र किया वह वाकई में काफी दर्दनाक था उसका दर्थ सिर्फ वही परिवार समझ सकते हैं जिसने उसको भुकता है और वह लेकिन लेकिन तक्रीबर यह समस्या प्लचारी तक्रीबर चालीस सालों से हैं इस बार इसमें 90 परसंट पांड इसा तक्रीवन 38-40 सालों से पूरवांचल में थी इस पर काबू पाने के पहले प्रयास नहीं किये गया सभी सरकारों ने किया मौझूदा सरकार ने कितना किया नहीं किया इसका जबाब तो उनकी पार्टी के प्रवक्ता देंगे लेकिन जो इंसेफलाइटिस की बात कर रह रही की असर देख रहा है और इसमें कितनी सचा ही इस पर तो हम सिद्की साब से जवाब ले लेंगे ले लोगा अगर करेंगी मलब आप याद दिलाएंगी तो तो तमाम ऐसी आपके पार्टी की नेता हो के बयान आ जाएंगे जिस पर आपको जवाब देना मुश्किल होग आप लोगों की बातों पर लोग भरोसा नहीं कर रहे हैं तो इसके पीछे कोई वज़े रही होगी निश्चित तोर पर जिसका आप लोगों ने किया और करना भी चाहिए आप दो बार आपके पास करेंगे मैं वहीं तो कह रहा हूं आप जब एक तरफ कहते हैं कि जनता जन करती है तो आपती है क्या अगर सरकार की योजना बताती कि हमने क्या क्या योजना यह तो अच्छी बात है जिनको नहीं पता कि सरकार क्या कर रही है उन्हें पता तो चले कि कर रही है तो क्या कर रही है उसका कितना फायदा मिल रहा है जी बिल्कुल कोई भी इस तरीके का अगर समवाद करना चाहता है तो कोई भी राजनेतिक दल इसमें कोई आपत्ती नहीं करता है सिर्फ आपत्ती इस बात की है अच्छे जी कि हमें क्या उसके अंदर जो हमने ये वनवे कामिनिकेशन का जो रास्ता अपनाया था आज हमारी योगी जी ने उस वनवे कामिनिशन ने जो हमारी सिस्टर ने बात सही कही है कि ये तो बिल्कुल मोनो लाग रहा डायलाग तो हु सीटیں वहां तक युवाओं तक ये अपनी बात पहुचाना चाहते थे लेकिंञ जब यवाओं की जब बात हो रही थी तो कम से कम ये ध्यान दे ले ना चाहिए था कि हम जिस मूँ से हम उनको युवाओं को अपनी तरह आकरशित करने के लिए जा रहे हैं अपनी तमाम जो प्रेम पिटारा खोलने की बात कर रहे हैं तो उसमें कम से कम देख लेते कि यहीं लखनव की सरजमीन पर कितने बेरोजगार नौजवान यहां पर आए और चाहे जो है आपने डिये टीटी या इसके अलावा आपने सिक्षा मित्र ऐसे कितने दिव्यांगों तक पर यहां लाठी चलने का काम आपसे छुपा हुआ नहीं है आप में फसल जो रखाता है बेचारा अन्ना मवेश्यों से वहां पर वो बेचारा बेरोजगार जो कभी दिन में रोजगार पाने के लिए कहीं पर जो है मजदूरी करता था वो आज मजदूरी जाने के लाइक भी नहीं बचा वो पूरी पूरी रात बैटकर वहाँ पे अपने खेतों को अपने फेट बरने के लिए पनी फसल बचाने के काम कर रहा है उसकी बात कर ली आती जब आपने नोट बंदी की थी उसमें कितने परिवार बहुत सारे लोग जो हैं हमारे बीच में नहीं रहे चले गए उस तरासदी में उनके परिवारों में भी नوجवान हैं क्या उनके घरों तक जाकर उनकी कोई रोजगार की कोई ब्यवस्था की गई होती उनकी बात कर ली गई होती जी अस्टी के बंद होने से जो यहां के तमाम नوجवान जो कारोबार जो छोटा कर सकते थे जिने यहां पर मुहया नहीं है अभी तक कोई रोजगार वो अपना एक छोटा सा कोई लगूद्यम कर सकते थे उनकी बात कर ली गई होती बात नहीं की गई दूसरी सबसे बड़ी चीज की ये इन सब चीजों से जहां पर आपको सरकार की कम्या नजर आती है विपाष्ट का ये दाइत भी बनता है कि वहां पर सरकार को याद दिला जाए कि आप कहां पर गलबड रास्ते में हैं आप अपना रास्ता सही बही कारी तो हम लोग कर रहे हैं मैं आपके पास दोबार आँगा वही काले तो हम कर रहा है यह ग्यान विपक्ष में भैटने के बाद ही आता है कह राजनेतिक दलों को देखिए ग्यान की बात नहीं है आप प्रदेश की समस्तिहां को समझने की कोशिश करें अच्छे जी बड़ा ही बड़ा ही विनमना का एक दी आगस्त में दो बच्चे मरते हैं तो यह यह आपकी सभ्यादन सीलता नहीं आपकी सम 맡ने की बात कर रहे हैं आपने जा करके जो उस्तरा बारा जवान सही दूए उनके घर्शा करकर इनके दिल की बात लिए उनके बात कर लेते जाकि बड़ा अच्छा लगता मैं भी कहत उत्तर परदेश के अंदर हुए। उनके मन की बात नहीं हूए। इस से पुलिस वाला सही हुआ था मलोच मृषile परिवार दरदर ठोकरेखाने को तयार है, उसकी अपको पूब आप उनके परिवार की बनिकी बात है। आने जो अभी पिछली जो घटना हुई शुबो सिंग के परिवार का क्या हुआ उनके मन की बात आपने नहीं ली किस तरीके से उन्होंने एक उत्तर प्रदेश में बढ़का जिस तरीके से दंगा बढ़काने से रोकने के लिए उन्होंने अपनी प्राड़ दिन ने चौर कर करें कुछ कर सकते हैं उनके लिए तो आप रोजगार पैदा करने का काम करें के साथ हालां कि इस बार के मन की बात में जहां तक जो जानकारी मिली है कि इस बार मन की बात सिर्फ पही नहीं गई है मुष्ण्य मैं जी अपनी बात रखके है खैर मैं आपसे यह जाना चाह रहा हूं कि क्या मन की बात कहे देने भर से सुन लेने भर से वोट मिल जाते हैं क्या मैं एक्षे देखें हैं चाहिं होता है मन की बात की बात को कि मेरा मन की बात की शक्राडरा वोंकि कैसे क्राऊति कहा है नहीं को जमा कि आप वह के लोग हैं आपके समर्थक हैं आप से अनिजी सवाल वो नहीं पूछ सकते हैं यह सिद्धी बात हैं तो सवाल है कि आपने इंका चैन कैसे किया यह यह नहीं जानता है जब क्रास्टिक्शन को आप लेंगे तो आक मानूगा कि उनकी भावना है क्या है अब बात जैसे और लो के सहीर होगा तो भी आपको मानूगा कि वो क्या चाटे है कहना आपने एक अपने उचाधारा को लोग जम्हा कर लिए उनसे अपनी बात कह दी उनकी हमत नहीं होगी कि अपने अजिता से जो है सवाल करने की यह सीधी बात है तो को तरिका का ऐसा हो कि जिसमें वास्ता हो मे मन की बात, जन्ता के मन की बात, आम अमनी के मन की बात, मालुम करने का प्रियास किया जाए, कोई पार्टी करें, तो उसका जो है फाइदा होता है, वोट में बदल सकती है, उससे जो जैसे अभी हो रहा है, कुछ पार्टी कर रही है, निफेस्टों बना रही है, शेरों शेरो आपके पार्टी के हैं आपके लोग हैं बड़े नेता से जो है कौन सवाल करेगा तो मिटको नहीं रखता कि इसका कोई बहुत बड़ा उप्योग होने जा रहा है देखे मैं अभी आज ही देख रहा था सुसरी मिडिया को पर छे साथ छे वर्ष पूर हमारा उत्मरदेश का जवान मस्रा का जो शहीद हुआ था यहां बहुत बादेश बहुत हंगा में हुए थे इसरकार और थी हमारी उत जवाने में बहुत लोग भी गया सब कुछ हुआ मापर जी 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 विद्वा का जो है वो इंटर्विव आ रहा था हुए था कि जो बादेश हुए थे हम से ना पिड़ल पंबला ना ना उखरी मिली ना पैसा मिला ना कुछ हुआ तो इस तरह का कोई बी समवात करते हैं चाहें वो आप अपने पार्टी कारे करता हुआ को बुला कर लीजे या फिर जो आपके फेवरेबल हैं उनको बुला कर कर लीजे क्या फरक परता है जो यहां बेरोजगार है जो सलकों पर धूल फाक रहा है अपने साटिफिकेट हाथ में थामें उससे क्या फरक पड़ता है कि अगर आपने मन की बात कहली और उसको भरोसा दे दिया कि हम क्या कर रहे हैं अगर उसके हाथ में रोजगार नहीं है तो वह क्या उस बाद से प्रभावित आप उसे पूछिए आपके क्या आपकी समझता है तब लगता है कि होता है महां से आपको सही फीड़बैक मिले यह यह चुलावी हतकंडे होते हैं जिसको सभी दल अपनाते हैं हाला कि यह बात अलग होती है कि अगर कोई दूसरा दल अपनाता है तो कहीं आपती दिखाई देती है लेकिन जब खुद वो काम करते हैं तो नहीं लगता है कि यह तो हमारा अधिकार है और इस अधिकार से हमें कोई वंचित नहीं कर सकता है यह बात ठीक भी है कि और दलने कभी इस तरीके का थोपा गया है बयान ने मैं मैं दोबारा आओंगा ना सर और जो लाठी लाठी चार्ज का जो आपने जिक्र किया रोजगार को लेकर बात किया है तो आप से भी तो पूछे हैं गौर साथी प्रवक्ता प्रतिनिदी हमारे साथ हैं उनकी पार उन्होंने को साथ हूब जबकि उस सरकार का महतपूर अंग वो थे तो सवाल यह कि जब आप जिसके साथ रहते हो उस वक्त वैसी बात करते हो जाते हो तो इसके पीछे मक्सद क्या था हम यह भी समझेंगे हम बात करें उत्तर प्रदेश के मुक्यमंतरी योगी आदित नात के जिन्होंने युवाओं से मन की बात किया है और वीडियो कांफरेंसें के माध्यम से उत्तर प्रदेश की असी लोकसवा सीटों में बाकायदा इसका प्रसारन भी किया गया है यानि सरकार की उपलब्यों को युवाओं के बीच में ले जाकर अपनी सरकार के विजन को ले से समवादों से लोग आकर्शित होते हैं इसी पर हम चर्षा कर रहे हैं सभी खास मायमान हमारे साथ बने हुए हैं लखनो का हम रुक करेंगे सदव जाफर जी मैं आपके पास ही आऊंगा आपकी पार्टी कॉंग्रेस भी तो युवाओं को जोडने के लिए तमाम कोशिश कर रहे हैं रणीत ही अक्तियार की जा रही है कोई दूसरा अगर करता है तो दिक्कत क्या है बिल्कुल दिक्कत नहीं है हम तो कह रहे हैं कि आपका जो कारेकाल पांच साल सेंट्रल गवर्नमेंट कर रहा है और दो साल तीन होने वाले हैं इनको हम कहते हैं कि आपने रोजग अगर अपना रिपोर्ट कार्ट देगी तो कोई भी सरकार वो अपने पक्ष में देगी एनसे सो एक और अपर आप जानते हैं तो आप प्र पर भरोसा कैसे करेंगी जब सी एजी के रिपोर्ट और आफिल मामले पर नहीं आती तब आप लोग आरोप लगाते हैं कि सरकार डर मी प्रफ और अपनी मर्जी से रिपॉर्ट तैयार कियहां क्या किया दाब को अस्पेम धेंगे 50 ग्यारा काओ रिलेटेड्ट जो हैं वहाथ से हुए यूपी में जो मेरे सग्यान में हैं किसी के पास नहीं गए ये किसी को पूछा नहीं कि जो विक्टिम्स हैं उनका क्या हाल है इनको पीट पीट के मार दिया गया चाहे वो किसी भी उसमें रहे हो जिस कंडिशन में गरीब से गरीबतर लोग मरें हैं काव विजिलांटिसम में क्या उनको कोई किसी तरह का वो मिला है एंड काउंटर जो प्रायोजित एंड पाउंटर जहां मिडिया को बुला के देख देख पैर पे गोली मार रहा हूं मैं ठीक से है उसके उसके ओपर कुछ नहीं किया गया तो हिए고 कि इस सतरओं नहीं नहीं शतर गी इसको आप लोग अपनी कमीय से भी जोड करनी देखती है क्या विपकशी पार्टियों का धृर्म विपकशी पार्टियों की जमे जिम्हीं ही चाइ," सरकार अगर किए गलत रास्ते पर चल रहे हैं सुनभाई नहीं हो रही है या फिर आप लोग भी सरकार के दबाव में आ जाते हैं हम तो कर रहे हैं इसलिए हम को एंटी नैशनल प्रो मुस्लिम दुनिया भर के इल्जाम हम सिर्फ इनसान के साथ हैं अगर कोई भी मरेगा कोई भी मजलूम होगा हम उसके साथ हैं बियार दीव के जो बच्चे मरें उनकी हमें जात नहीं पता हम उनके साथ खड़े हैं पूर्वी उत्ताप्रदेश की प्रभारी उन्हों ने भी कहा कि हमें जवाओं को अपने साथ जोडने का प्रयास करना है इसमें बुराई क्या है आप राजनेतिक जलो का अधिकार है कीजिए लेकिन दूसरा करता है तो मिटाईए आप बच्चे अगर आप क्यों प्रोटेस्ट कर रहें किसी बात पर नाराज हैं काला जंडा दिखा रहें तो आप उनके उपर एनसे लगा रहें उनकी ताकत आप ल मैं आउंगा आपके पास मुझे कुमार अशुक पांडे जी मैं आप से यह जानना चाहरा हूं आप खूब सबबाद कीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता और जो रणीतियाक्तियार करनी है वो कीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन जब आप वोट की अपील करने के लि तो अब आपका जवाब क्या होगा इनसे फ्लाइट जिसका सदव जाफर जी में जिक्र किया समाजबादी पार्टी के स्वोक्स परसन ने भी जिक्र किया तो उसको लेकर जबाब से सवाल होगा तो क्या जवाब दीजेगा मैं अच्छा जी बहुत अच्छा प्रशन किया है आपने मुझे लगता है कि आपने पूरी तरह से अरजुन होकर के प्रशन किया और गीता की तरह मुझे संवाद करने का आउसर दिया इसके लिए बहुत धन्यवादा बीजेपी सुसाषन और पारदर्शी ब्रश्टाचार मुक्त सरकार देने के लिए जानी जाती है आज यही कारण है कि इस पूरे देश में सबसे जादा प्रदेश में हमारी सरकारे हैं और रहेंगी जो हम पे सवाल उठा रहे हैं सरकार की नीती पर शक करने वाले लोग अपने गिरेबान में और अपने सरकार के कारिकाल को जाप ले उस जाकने में उनको सारा जबाब मिल जाएगा कैर रहीम कैसे निभे बैर कैर को संग वो डोलत अरस आपने उनके फाटत अंग आज समस्या ये है उसकी कमीच हमारी कमीच से सफेद कैसी इस बात की समस्या है आप ये देखिए इंसे फलाइटिस की बात हुई आपने बहुत अच्छा जबाब दिया इंसे फलाइटिस चाल अच्छा बोलती है इन्हों ने एक बात कही कि साब इन्हों ने जो है वो वहाँ पर ये कहा बयान की बात करें इसे बैयान इनके हैं कि आपको शर्म आजाएगी लेकि ये ये वितरं पर नहीं जाओंगा वनेताओं को अपनी पार्धिय कर सकते हैं लिकिन अगर एक ये जो तो अगर ये कहते हैं कि आगस्त के माइने में बच्चों की जान जाती है इसको भी तो उचित नहीं ठाहरा जा सकता है और मैंने वहाँ जो लाइन बोली थी कि वो एक बहुत बड़ी साजिश से इंकार नहीं किया जा सकता निश्चित तोर पर वो साजिश उसका रिजल्ट आपके सामने आगया है नहीं क्या रिजल्ट बताईए ना लोग थे वो डॉक्टर समी करके थे क्या थे मुझे बताईए जरूर आप अप्चार ये मुझे आप ये बताते हैं आप जिक्र करेंदे पांडे जी अभी आप जिक्र करेंदे एसी कमरों की आपको बतादू आपके मुझे जवाब दे ये लोग जो दो डवाई सश्थी जो रात की दो इसने रिक्वेस्ट में और बलातकार बच्चों से गलती होती है उस पर नहीं आना चाहता परसाद बाढ़ादा तर तर शुनिए ना आप अपने जवानों को समालिये लोग जो बच्चों की मां के साथ बलातकार पर भी आपको एलेगा है पोडरों की हाथ है। है आज बच्चों की बात हो रही है आज इसमें 95 परसंट कमी आई है सर हम 100 परसंट चाहते हैं लेकिन पांडे में पांडे जी लेकिन मुझे बाता जवाब दे अगर अधेरे में पहुंसता था मुझे अपनी लाइन पूरी कर लेने दीजिए चार लोग मिलके मेरे उपर आरोप लगाएंगे मुझे जवाब देने का मौका चाहिए अच्छा जी सर यह तो आपको देर नहीं पड़ेगा स सरक जो है चमा चम सरक पनी हुए है अब मेरे सवाब दे दिए जहां तक आज हमने जो हमने मुझे बटाई की है नहीं पांडे जी सुन तो लिए सब्सक्राइब करोड़ रुपया लोग लगाने को तयार है जहां तक आपका रोजगार का प्रस्ट था असंगटे छेतर और स के साथ आए क्या सरकार की योजना लेकर क्या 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 किया आप बताई अच्छी बात है लेकिन वह रहां मंत्री आवास किसी ने सोचा था क्या सुनिए सब्सक्राइब मेरे सवाल पर दे दीजिए तो शायद दर्शकों को थोड़ा समझ में आगा मेरा कहने का मतलब यह है कि जब विपक्ष में आप होते हैं तब आप इन तमाम मुद्दों को लेकर जो आज दूसरी विपक्षी पार्टियां आप से सवाल उठा रही हैं आप भी करते हैं अगर आज विपक्षी दल आपकी नाकामियों को लेकर आपकी कमजोरियों को लेकर सवाल उठा रहे हैं त उसकी देन है कि लोगों को बिचो लिए हमने साथ कर दिये अब सीधा खाते में पैसा जा रहा है आप देखिए अबिताब बच्चन दिखाते हैं ये दस लाख रुपए आपके खाते में गया चले ठीक ठीक अबिताब बच्चन साथ और भी बहुत कुछ दिखाते हैं कि दस कафड़ आपके पास कारों और अक्षे cave बात पूरी कर लिए बात पूरी कर लेज। तक ऐसी इसी बात इतनी अ कि वाहां बाप करने प्रश्व्छा चार का strongest इनकी अपने मले चिप्चिया के रहे हैं कि भी हमारें को सुनने वाला नहीं को कश्चार है जैछिंट जो जो गोज जिस तरह का यूपी समिट में पैसा खर्च हुआ है क्या उसका आधा पैसा भी आया है हम तो जो जिन लोगों को विस्थापित किया गया सफाई के नाम पे शेहर की सफाई हो गई उन लोगों को कहां विस्ता उनका जो है वो उनको किया गया है गरीब सबजी वालों की सबजी मंडिया जो जाड़ी गई है कहां भी हर शेहर में जाके उनको बसाया गया है कि आज कोई खरीदने वाला नहीं है किसकी बात सुन रहे हैं अपने मन की बात कर रहे हैं अपनी मन की कर रहें गरीबों की आप सुनते देंगे ना चुनावी बेला अपनी जगा होगी तो आपकी जगा होगी ना अपनी जगा होती है थीक ठीक मैं दोबारा हूंगा हमने सामत वाद को समात किया है हमने अलबी साथ जिन लाठियों का जिकर आप कर रहे थे आपके शासन में भी तो खूब लाठियां चटकी हैं लोगों की नौकरियां लगने के बाद गई हैं कोट के आदेश के बाद तो सवाल तो आप पर भी खड़े होंगे ना कि आपके पास मौका था तब आप ने इस उधार पाए अब दूसरों से उम्मीद कर रहे हैं देखे मैं आपके प्रश्ण का बिल्कुल उत्तर दूँगा लेकिन अभी तीन प्रश्ण जो अगर आप मुझे इजाज़त दें अगर जस्टिफाई करें तो मैं भी आपकी बाद पार्टी के हमारे में प्रियां बैटे हुएं सबसे पहली चीज कि जिस गोरकपुर की बात हो रही इंसिफलाइटिस की बात हो रही अक्षे जी उसके बारे में मैं भी एक डॉक्टर होने के नाते मैं आपको बताता हूं कि गोरकपुर इस प्रोन टू दे इंसिफलाइटिस सभी को पता है कि जे यी वहाँ पे जैपनी इंसिफलाइटिस के लिए बहुत प्रोन एरिया है लेकिन काम करना चाहिए हमेशा चाहेंगे हर कोई चाहेगा कि सहयोग है लेकिन सबसे बड़ी चीज क्या जो वो बच्चे मरे थे जिस इंसिफलाइटिस की बात किया रही वहाँ पर आक्सीजन की कमी से मरे थे या कि के बची हैं नाम मातर बची हैं आपको पता लग जाएगा जो भी तस्वीर होते हैं अच्छी हो या बुरी हो हम असलियत जनता कि कामने रखने की बिजली बिजली के बारे में भी यूनिट बता दीजिए पूरे श्रूपी के साथ बता रहे हैं यह उनका समय है उनको बोलन जो रही बात रोजगार की जो आज चुके मन की बात की बात हो रही है योगी जी के तो रोजगार की मैं बताना चाहता हूँ कि अभी दो सालों में आपने देखा चाहे यूपी पी सीयल हो चाहे यूपी पुलिस हो चाहे ट्यूब बेल आपरेटर हो चाहे आपने देखा कि बीटी सी इंट्रेंस हो, यह सारे के सारे पर्चे लीक हुए, यह इनकी नीती रही है, वरस्टा चारी नीती, उसके बाद आपने देखा सहायक सिक्षक भरती का मामला, उसको भी आपने देखा, उसमें अतनी जादा फरजी वाड़ा हुआ, कि उसको रद करना पड़ा रिजल शी थी, जो लोहिया, वास योजना, तीन लाख बांच जार रोपए देने की थी, उसे क्यो के बंद किया गया, खरीबों को अगर चचत देने का, इनका मिशन था, तो तीन लाख Hersh aún. पांच हजार रोपए का रोज जो हम लोगों ने मकानें का काम, हमारी समाजवादी सरका करने करके दिखाया थम पत्वास मेहला को जो हम संदेने का फर्रोसा क्राम कर सब्सक्राइब नहीं समझेंगे आपने अपनी बात पूरी कर लिए अब दूसरों को भी सुन लिजे प्रशान पाठा की मेरा सवाल यह है कि जो तमाम बातों का जिकर अभी कर रहे हैं समाजबादी पार्टी के प्रवक्ता जिस वक्त उनकी सरकार थी उस वक्त यह की तमाम सवाल उठते थे और उस वक्त आप लोग भी समाजबादी पार्टी की सरकार का हिस्सा थे लेकिन अब आलोग होने के बात आप लोगों के भी स्वर बदल गये आप लोगने भी तमाम मुद्दों पर भ्रस्टाचार को लेकर जो बात कर रहे हैं आपकी पार्टी के अपने इस तरह पे सही बात करी जब तक हम सकता पक्ष में रहें और जब तक आदर्णी नेता जी का सकता पक्ष में कंट्रोल रहा मतलब उनके आदेशानुसार सरकार चली तब तक सरकार सुचार रूप से चली जैसे ही वह एक हाथ में गई एक तरीके से डिक्टेटर्शि की गरीब की तो उसको लेकर के मत्भेद पैदा हुए मत्भेद और मन्भेद बढ़ते बढ़ते वह इहां तक पहुंचे कि किस तरीके से अंतर कले हुई यह सभी प्रदेश वाचियों को देश वादियों को यह सारी चीज़ विद्ध है तो अब दूसरी बात रही कारियों की आपने अभी एक सवाल इन्होंने किया आधरी बीजेपी के प्रवक्टा जी ने बोला कि हमारे मंत्री जी ने क्या किया आपको याद दिला दू कि सिचाई मंत्री रहते हुए और पीड़़ू मिनिस्टर होते हुए जो कारे उन्होंने किये आज तक योगी सरकार केवल काफीता काटने का काम कर रही कोई ने काम आप नहिए किया उस ताइम पर नलकूपों की ब्रवस्ता करी गई खMR em các Angstsanना engine Kennell ji Amelia कि सालों को पूरी तरीके से प Страх तो अब तक हम सरकार में से तब बहतर चली और इसके बाद सरकार अज की बीजेडे पी सरकार में क्या है केवल Do Hai है भी जड़्या है बारती सरकार ने बची है जो केbel धिक्तिटेडिस पर गालती समाजबादी यह तो BJP की B Team है अब यह देखे कहने को आप कोई कुछ भी कहले अगर BJP की B Team थी तो सबसे आदा लडने वाली यह टीम ही सामने थी को बड़ा का कॉई सभुआभादी पार्टी का परवक्ता सामने आ रहा तर शायम पर ऊजबूत लिया गया है आपको मिला है नहीं आरहा है आप अपने लेताओं की आपको आपको आई नहीं नहीं पर दिखाने का काम किया है लेकिन सब्सक्राइब इस बात से क्या इग्नोर किया जा सकता है कि आज तो ब्रेंडिंग का जमाना है अगर कोई अपनी पर्टी की तो उसमें किसी तरह की कोई परिशानी होनी चाहिए आप भी कीजिए या फिर इस बात का डर विपक्षियों को है कि इसमें बीडेपी जादा फाइदा उठा ले ज होना चाहिए यह तो एक सर्मान चिद्धानत है मैं एक बात कहता हूं सबसे बड़ा मंच होता है मंच होता है विजान सभा और विजान परिश्यत या मान लिए लोग सभा जे उत्तर परदेश में भी बजट पास किया गया बिना बहस के हंगामे में तो यह हुआ है हंगामा पूरा बजट बिना किसी आपस में विचार में मर्श के आप पास कर दिया नमर एक बात तो आपको यह विश्वाथ मही है कि आप बात करें एक प्रेल फार्म पर बात करें नमबर दो बात आई है कि बढ़े चुनाओं में एसे होते हैं जो बिलकुल जो है खामोज कि इसको मुद्दा बनाए वो गड़ते ही है कि इसे बीच में गाए है कि ऐसा मुद्दा प्रोडिशन हो जाए हूं और इसको मुद्दा जो है जो रूरी पाटी भी निमना रही है जिसको कोई बात नहीं कर रहा है अब देख लिए चुनाओं के बाद बाद में कहिएगा पाठक जी हमारे बजब के परोक्टा जी आप देखिए उत्तर प्रदेश इत्ती बड़ी असेंबली वहां कोई विधायक रोए कि मेरे दस लाग मैं चोरी हो गए है में रिपोर्ट नहीं लिखी जा रही है रिपोर्ट लिखता है आक में रिपोर्ट जूटी है जो विधायक है तो खरूर मनाता है बैटके उसकी रिपोर्ट ना लिखी जाए बात करते हैं बच्छा चार की है आप चलिए आपका जिला है जहां बठे हुए हुए और जिला हमासों बहत रहे हैं आप जाके पूचिए महां क्या सित्ती है किता रिट बढ़ गया है हमारी अब हमारी तो यह साथ मुद्डे है जबादे है जिसके पार्टी का अंदर का रिखी जवाब दीजे यहां लोग साड़कों पे तलवार लेके चलते थे हशीव साब आप निसपक्ष बात रखिए इसी उत्तर प्रदेश की सड़कों पे लोग तलवार लेके निकलते थे इ इसी सड़कों पर S.P. City को जला दिया गया है। इसी उत्तर प्रदेश में इसी उत्तर प्रदेश में भगवाधारी एक रिस्पेक्टर की हत्या कर देते हैं। इसी उत्तर प्रदेश में एक बहुत जगन्या, एक दंगे की सुरुजजी साजी स्रची जाती है भगवाधारीों के द्वारा। इसकी भी बात कर लिए पांडे जी यह नहीं आपको याद आता है। आप बात करते हैं आप हमेशा कुशी भी डिबेट को जबाब के पास जब मत तका यह और जान्वोग्व के दोगे लिए, जन्योगों की भात के लिए बात के लियां, नहीं अव्यादे करूभ तरहा हैं ना किसी तरीके का कौई सब्सक्राइब करना है यह आप लोगों को आपस में लड़ने का मौका नहीं दिया मैंने पूरा अफसर दे सब्सक्राइब करना है ठीक सर ठीक सर आपकी पार्टी के नेता देख हैं आपने बहुत अच्छी तरह सप्री पार्टी का पक्स रखता प्लीज सर प्लेश की सारी लागी क्या गाय गोबर और राम से उपर इडिपेंट जनता है सब्सक्राइब करने का दम बरने कर देखें एक महला शक्ती खामोश बैटी है यह परके होना चाहिए एक प्रवक्ता का एक नेता का कि अपनी बात सायंते कैसे कही जाती है और कैसे दूसरे के बाद सुनी जाती है यह उमीद कम ते कम लोग करते हैं सर प्लीज अब चार्चा के समापन का वक्त हो गया है और जो आप आते कर रहे हैं योगी जी ने आज कहे दी परशान मत हो इसने रोका हुआ है करें ना करके दिखाईए तो इस्तीवा देजिए घर बैट जाईए ठीक सर्व गया ना करें तो इस्तीवा देजिए घर बैट जाईए आप यह ज्यान मत दीए यह आप भी अपर आप से जानना चाहा हूं क्योंकि आज योगी जी ने मन की बात कार्टम में दो चीजों का दिक्र किया हाला कि यह वक्त जो है देश घुस्से में पुलवामा अटैक को लेकर लोगों का सारा ध्यान उस पर है कि हमारी सरकार क्या कारवाई करते हैं लेकिन कुम का इस तरह से दिख्र योगी आदित नात जी ने किया क्या कुम को लेकर पीठ ठप ठपा का प्रियास है देखिए ऐसा है कि रामंदुर को उपर तो साफ़ा पार्टिन ने कह दिया कि इस चुनाओं में उसको मुद्दा नी बना रहे हैं उन्ना मुद्दा बनने जा रहा है नंबर बात रही कुम की तो कुम की सिती है मैंने बहुत कुम कवर किया है महा कुम मैंने क अब बात किया आपने देखिए मैंने अभी एक एक बियान पढ़ाता मैं गुज़ात ने विजबी के पिरुक्ता ने कहा अपनी पार्टी की कार करता हूं से चुनाओं का जो वो मन्तब दे रहे थे इस वह जो है देश में जो है वो राश्वात का एक अबाल आया हुआ है इस के लिए और लidade को बद्टाकु यहाँ है एक यह कहले का रही है और यह जो भी करता है जो इस तरे कब आ देता बेना है तो उसका कंणनम तो होना ही चाहिए उसका कंणम ऑर्के है चले सारव चार्चा के समापन का बाता है व심 कर तक Kitchen नहीं दे रहा है बहुत शुक्रिया बह मिलाकर ये सिती तो साफ है कि इस बार का चुनावी घमसान बड़े जबरदस तरीके से देखने को मिलागा खास तोर पर देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में जहां पर तीन दश्कों का सूखा खत्म करने की कोशिश में कॉंग्रेस पार्टी है तो वही सपा औ वापसी करने को जरूर हमारी वापसी होगी तो ये गेन आम जनता के पास में है और सब कहते हैं कि जनता जनारदन है वो अगर कोई फैसला करती है तो सोच समझ के करते है इसे के साथ लोगतंतर में आज के लिए बस इतना है एपिया न्यूज में खबरें लगातार जा रहे झाल